अध्याय 15 ठोस आकृतियों का प्रिष्ठिक शेत्रफल एवं आयतन सर्फिस एरिया एन वॉल्यूम ओफ सॉलिट्स परिचे इंट्रोडक्शन हम त्रिवी में संसार में रहते हैं जिन त्रिवी में आकृतियों को हम देख सकते हैं या स्पर्श कर सकते हैं उन आकृतियों की लंबाई, चोड़ाई और उचाई को मापा जा सकता है कई बार हमें इन आकृतियों के अव्यवों जैसे आयतन, ख्षेत्रफल, आदी को मापने की अफशक्ता होती है जैसे जमीन खरीदते बेचते समय मूर्ती बनाने में कितना सामान लगेगा पता करने में इत्यादी त्रीवीमी आकृतियों के ख्षेत्रफल और आयतन पता करने के पहले हम इन आकृतियों को खोल कर देखते है बच्चों, हमने द्वीवीमी आकृतियों एवं त्रीवीमी आकृतियों के बारे में पढ़ा है द्वीविमी आकृतियां जैसे वर्ग, आयत, वृत और त्रीविमी आकृतियां जैसे गोला, बेलन, शंकु, घन और घनाब हम द्वीविमी आकृतियों से त्रीविमी आकृतियां प्राप्त करते हैं जैसे देखिए मेरे पास ये एक आयताकारशीट है क्या इस आयताकार शीट से हम कोई घं बना सकते हैं या घं आप चलिए करके देखते हैं देखे इसमें मैंने इस आयताकार शीट पे ये कुछ वर्गाकार खाने खीच रखे हैं और अब मैं इससे एक घं बनाऊंगी मैंने घंई क्यों कहा? क्योंकि हमने यहाँ वर्गाकार खाने खीच रखे हैं और हम जानते हैं कि घन की जो फलके होती हैं वो वर्गाकार होती हैं इसी प्रकार यदि हम आयताकार खाने खीचें तो उससे हम घना भी प्राप्त कर सकते हैं पर चलिए पहले हम घन मनाते हैं तो इसके लिए मुझे cutting करनी होगी, तो इस आयताकार sheet में कुछ cutting कर लेते हैं, यह देखिए, इस तरह जिन खानों की हमें आवशकता नहीं है, चलिए उन्हें काटकर अलग कर लेते हैं, तो चलिए बच्चो, हमने cutting के बाद इस तरह छे वरगा कर खाने प्राप्त कर लिए हैं, और अब हम इनको मोड कर घन बनाएंगे, ठीक है, तो चलिए इसको मोड लेते हैं, यह देखिए, यह इस प्रकार से हमने इसको मोड लिया, तो यह क्या हुआ, यह देखिए, यह क्या बन गया, यह हो गया एक घन, घन के पारे में हमने क्या क्या पढ़ा है, उसमें छे फलके होती हैं, तो छे वरगा कर खानों से बनाए हमने, तो छे फलक हो गई है, देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, और यह छे, और कितने शिश होते हैं उसमें? आठ शिश. तो आठ शिश कौन से हुए देखिए? एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ और ये आठ. ठीक है? अब बात करते हैं कोरों की, यानि कि उसकी भुजाएं. तो कितने होंगे कोर? बारा कोर. चलिए, उसे बिगिन लें. तो देखिए, यह उसके बाद नीचे के फलक को ले लेते हैं. पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा और बारा. तो इस प्रकार हमें बारा कोरे भी मिल गई. तो ये हो गया हमारा घन. ये घन हमने कैसे बनाया था? ये जो घन है, ये हमने इस प्रकार की जो दिविमी आक्रिती हमें छे वर्गाकार डबों से जो थी, उससे हमने घन बनाया था. ये ही उस घन का प्रिष्ठी जाल है. तो हर त्रिविमी जो आक्रितियां होती है, उनके प्रिष्ठी जाल होते हैं, जिनसे वो बनी होती है. अच्छा, विकर्ण के बारे में तो आपने सुनाई है. आयत और वर्ग के विकर्ण की. तो ये देखिए, इसके एक फलक पर मैं विकर्ण बना ले रही हूँ. ये बन गया. ये देखिए, ये एक विकर्ण बन गया. ये स्वर्ग का विकर्ण है. अब यदि हम घन का विकर्ण चाहते हैं, जिसे हम आकाशी विकर्ण कहते हैं, वो किस प्रकार का हो यह जो शीष है इस शीष से इस शीष को मिलाने वाला याने कि यह जो शीष हमने कहा इस शीष से इस शीष को जो विकंड मिलाएगा उसे हम घन का विकंड याने कि आकाशी विकंड कहते हैं देखे बच्चो यह हमने एक और प्रिष्ठी जाल बना लिया है यह जो प्रिष्ठी जाल है इससे हम बनाएंगे घनाब इसमें यह जो हमने खाने खीच रखे हैं यह आयताकार है क्योंकि हम घनाब की रशना करने जा रहे हैं और उसकी फलकें आयताकार होती है देखिए अब हम इसमें कर देते हैं नंबरिंग यह फलक एक दो तीन चार पाँच और यह हो गई छे छे फलकें बच्चो यहां नंबरिंग की आवशक्ता क्यों है हमें यह देखेड इस प्रकार से हमने नंबरिंग कर दी है यहां पर हमें नंबरिंग कiven इसलिए है क्योंकि आईता कार जो फलके होती है वो आमने सामने की फलकोगों को ज़रूरी है कि वह समान हो तब ढ़ताप की रश्र ना होगी तो यहां पर देखे यह जो पहली फलक है यह तीसरी फलक करे आमने सामने होगी यह बॉनों बच्चो इस बात का भी ध्यान रखें जब आप ये प्रिष्ठी जाल बनाएं तो जो फलकें आपस में मिलेंगी उनकी कोरें समान होनी चाहिए याने कि उनकी कोरों की लंबाई समान होनी चाहिए जैसे ये देखिए ये जो आपके ये जो फलक है इसकी ये जो कोर है इसकी ल दमबाईए देखिए यह आपको इस तरह से मिले गाई तो इन्हें समान होना चाहिए तभी तो यह आप इस तरह के का घनाब बना पाएंगे ठीके तो इन सभी बातों का ध्यान रखते हुए आप इस प्रिष्ठी जाल की रचना करें इसके बाद अब हम इसे मोड कर घनाब ब इतनी फ़लके हैं छे फलके कितने शिर्ष और कितनी कोरर 20 को एंब बात करने फिर से विकांड की तो हर फलक में आपको विकंड मिलेंगे जैसे हमने पहले किया था तो हर फलक में हम विकंड़ की सकते हैं सब्वरक को मिलाएगा घनाब के इस शीर्ष से यदि दीखिए घन यह जो शीष है घनाप का इस शीष से घनाप के इस शीष को मिलाने वाला जो विकर्ण होगा वो घनाप का विकर्ण होगा याने की आकाशी विकर्ण होगा पेज नंबर 348 करके देखें पहला पुट्टे के घना का डिब्बे लीजिए और उनकी कोरों को काटते हुए अलग-अलग धंग से खोलिए आप कितने प्रकार के विभिन खुली याने की समतल अकृतियां पाते हैं दूसरा घन का प्रिष्ठी जाल याने की नेट बनाईए हम पुट्टे के घना का डिब्बे से ग्यारा भिन भिन प्रिष्ठी जाल प्राप्त कर सकते हैं एक घना आपका प्रिष्ठी जाल कैसा होगा तीसरा एक पुट्टे से चार सेंटीमिटर भुजा वाला घना का डिब्बा तयार कीजिए चौथा एक पुट्टे का घना भा का डिब्बा तयार कीजिए जिसकी भुजाएं 12 सेंटीमिटर, 6 सेंटीमिटर और 8 सेंटीमिटर है घन और घनापके भाग, Parts of a Cube and Cuboid पहला घन और घनाब के प्रिष्ट, कोर और शीश फेस, एज, एंड वर्टेक्स पिछली कक्षाओं में हम घन, घनाब और बेलन के बारे में पढ़ चुके हैं इस अध्याय में हम घन और घनाब के भागों के बारे में जानेंगे पता लगाएं एक्स्प्लोर दिये गए घन और घनाब के चित्र को देखिए यहाँ A, B, C, D, E, F, G, H घनाब और P, Q, R, S, T, U, V, W घन है घन और घनाब का नामकरण शीशों के अधार पर होता है क्या आप घन और घनाब के प्रिष्ट, कोर और शीशों को गिन कर उनके नाम बता सकते हैं? घन या घनाब के प्रिष्टों और शीशों के बीच क्या संबन्ध है? आकरिती साथ व आठ का अवलोकन करते हुए मित्रों से चर्चा करें और अपनी अभ्यास पुस्तिका में लिखें आपके अवलोकन के बिंदू निम्न लिखी थें दिये गए घनाब में छे प्रिष्ट हैं जो ABCD, EFGH, AFGB, GEHC, AFED और BGHC हैं ABCD और EFGH आपस में बराबर हैं इसी प्रकार AFGB और GEHC, AFED और BGHC बराबर हैं आकरिती साथ व आठ का वलोकन करें और बताएं कि कौन-कौन सी कोरों की लंबाईयां और कौन-कौन से प्रिष्ट आपस में बराबर हैं दूसरा, घन और घनाब के विकर्ण Diagonal of a Cube and Cuboid शिक्षक ने विद्यार्थियों से पूछा चौक के डिब्बे व कक्षा की आकरिती कैसी है? सभी विद्यार्थियों ने उत्तर दिया कि घनाब जैसी है तब शिक्षक ने पांच विद्यार्थियों को बुला कर उन्हें चौक के डिब्बे में पैंसिल रखने को कहा विद्यार्थियों ने कहा कि पैंसिल किसी भी तल पर रखने पर डिब्बे में नहीं आती A, B, C, D, E, F, G, H चौक का एक डिब्बा है इस डिब्बे में पैंसिल को तल B, G, H, C पर रखने पर हम देखते हैं कि पैंसिल डिब्बे के अंदर नहीं समा पाती क्योंकि पैंसिल की लंबाई डिब्बे की लंबाई से अधिक है तब क्या पैंसिल को डिब्बे के अंदर रखा नहीं जा सकता लेकिन यदि पैंसिल को BGHC पर इस प्रकार रखें कि उसके सिरे BH या GC की ओर हो तब एक संभावना बनती है कि शायद पैंसिल डिबबे में समा जाए क्योंकि आप देखते हैं कि BGHC में BH या GC की लंबाई BG वब BC से अधिक है एक चौक का या अन्य कोई खाली डिबबा लेकर देखें जो घनाब के आकार का हो यदि पैंसिल को ऐसा रखने के बाद भी वह डिबबे में समा नहीं पाती तब क्या pencil को रखने का कोई और तरीका हो सकता है जिससे pencil के डिब्बे में समा सकने की संभावना हो अब यदि pencil को इस प्रकार रखें कि उसके सिरे DG या AH या FC या EB की ओर रहे तब हम देखते हैं कि pencil के डिब्बे में समा जाने की संभावना और भी बढ़ जाती है गनाब का आकाशी विकर्ण है यानि AH, DG, FC, EB घनाब ABCDEFGH के आकाशी विकर्ण है इन्हें हम घनाब का विकर्ण कहते हैं घनाब ABCDEFGH में उसके तल के विप्रीत कोनों की दूरियां जैसे AEWDF, DHWEC इत्यादी घनाब के प्रिष्ठी विकर्ण है तब शिक्षक ने कक्षा के सभी विद्यार्थियों से कहा कि किसी घनाकाश डिब्बे में धागे की साहता से आकरिती 9 में दर्शाई गई दूरियों D1, D2, D3 वर D4 को माप कर देखें कि उनमें कौन सी दूरी सबसे अधिक है इन दूरियों को हम क्या कहेंगे D1, D2 और D3 को घनाप का विकर्ण कहते हैं परंतु D4 क्या है? क्या हम इसे भी विकर्ण कह सकते हैं? यह भी एक विकर्ण है किन्तु बाकी से अलग यह घनाप के किसी भी तलपा रिस्थित नहीं है इस प्रकार D1, D2, D3 और D4 विकर्ण है परंतु यह दो भिन प्रकार के हैं D1, D2, D3 किसी प्रिष्ट पर बने विकर्ण है इसलिए इन्हें प्रिष्टी विकर्ण कहते हैं तथा D4 पूरे घनाप में हैं इसलिए इसे घनाप का विकर्ण Diagonal of Cuboid या आकाशी विकर्ण कहते हैं